Hello everyone, I welcome you all to ixamBee. Daily Beepedia Analysis के आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग देखेंगे 29 और 30 जनवरी 2023 के इंपॉर्टेंट current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, हर एनालिसिस वीडियो के लास्ट में आपके लिए दो क्वेश्चंस को जोड़ के जाता हूं, जिसके आंसर्स आपको कमेंट सेक्शन में देने होते हैं। तो ये रहे आपके क्वेश्चन जो लास्ट वीडियो के थे। पहला क्वेश्चन था, What was the theme of International Holocaust Remembrance Day 2023? International Holocaust Remembrance Day 2023 इसकी थीम क्या थी, ये आप सभी को बताना है। इसकी थीम क्या थी, सबसे पहले थीम बता देता हूँ आपको। इसकी थीम थी आपकी होम एंड बिलोंगिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में इसकी थीम थी। अब ये डे क्यों मनाया जाता है? हिटलर की जर्मनी जो नाजी फोर्सेस थी, उन्होंने जो ज्यूइश लोग थे उन पे काफी अत्याचार किया था, उन पे जीनोसाइड किया था। तो उनका जो जीनोसाइड था, इस चीज को ही कि आगे ऐसे जीनोसाइड फिर से ना हो, उनकी याद में कोमेमोरेशन के लिए हम लोग मनाते हैं इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे 2023। इस बार की जो इसकी थीम थी वह थी होम एंड बिलोंगिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ISRO's Aditya L one mission is plan to be launched by. ISRO का जो आदित्य एल वन मिशन है ये किस चीज के लिए है? सन के बारे में और सन का जो कोरोना वाला हिस्सा है इसकी स्टडी के लिए भारत यानी कि इसरो लॉन्च करेगा आदित्य एल वन मिशन। तो बताया है कब तक करेंगे इसको, जून जुलाई 2023 तक कर देंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, जून 2023 तक इसको लॉन्च कर दिया जाएगा इसरो के द्वारा। ये सभी चीज आपको इसमें ध्यान रखनी थी। ठीक है, तो इजी से क्वेश्चंस थे जिसके आंसर आपको बताने थे। अब हम बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, अगर कोई इंपॉर्टेंट डे होता है तो। जी हाँ, आज इंपॉर्टेंट डेज है। सबसे पहले 30 जनवरी को मार्टिर्स डे मनाया जाता है, शहीद दिवस। अब ये शहीद दिवस कौन सा वाला है? यह शहीद दिवस है जो महात्मा गांधी जी की डेथ एनिवर्सरी के उसमें मनाया जाता है। 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की हत्या कर दी गई थी, तो उसी उपलक्ष्य में यानी कि इनके इस कोमेमोरेशन के लिए हम लोग मनाते हैं मार्टिर्स डे हर साल 30 जनवरी को। 2 अक्टूबर 1969 में इनका जन्म हुआ था। जनवरी में आता है 9 जनवरी। 9 जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं? एनआरआई डे मनाते हैं। एनआरआई डे क्यों मनाते हैं? नॉन रेसिडेंशियल इंडियन, यानी कि एनआरआई डे प्रवासी भारतीय दिवस। ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि यही वो दिन था 9 जनवरी का जिस दिन गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस भारत में आए थे। तो 9 जनवरी को ये मनाया जाता है आपका एनआरआई डे। और 30 जनवरी को मनाया जाता है मार्टिर्स डे, यानी कि शहीद दिवस। 30 जनवरी यानी कि आज एक और इंपॉर्टेंट डे होता है world leprosy day. World leprosy day मनाया जाता है आज के दिन, हर आ, साल मनाया जाता है। लेकिन ध्यान रखेंगे जो वर्ल्ड लेप्रोसी डे है इसको जनवरी के लास्ट संडे को मनाया जाता है, लेकिन भारत में इसको हर साल 30 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, वैसे इसका जो डे है वह जनवरी का लास्ट संडे होता है, लेकिन भारत में इसको हर साल 30 जनवरी को मनाते हैं। अब इस डे को क्यों मनाया जाता है? To create awareness against the stigma attached to the disease, इस डिजीज के बारे में बताने के लिए, और by making the general community aware that it is a disease spread by a type of bacteria and it can be easily cured. ये जो डिजीज है ये एक बैक्टीरिया के माध्यम से फैलती है या होती है और ये इजीली क्योरेबल है, इसको क्योर किया जा सकता है। बेसिकली इस डिजीज के बारे में जानकारी देने के लिए ही, लोगों को अवेयर करने के लिए ही मनाया जाता है वर्ल्ड लेप्रोसी डे 30 जनवरी के दिन भारत में, और वैसे जनवरी के लास्ट संडे को इसको मनाया जाता है। ठीक है, और ये किसके साथ आपकी मनाई जाती है? वैसे 30 जनवरी को मार्टिस डे के साथ ही इसको मनाया जाता है भारत में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आज की न्यूज को शुरू करते हैं। आज से current affairs को सबसे पहले राष्ट्रीय यानी कि नेशनल सेक्शन देखते हैं, यहाँ से क्या इंपॉर्टेंट बना है। प्रेसिडेंट इनॉग्रेटेड उद्यान उत्सव 2023। जो भारत में राष्ट्रपति भवन है वहां पे कुछ गार्डन्स है और हर साल उन गार्डन्स को जनरल पब्लिक के लिए ओपन किया जाता है कुछ टाइम के लिए। तो वहां पे जो गार्डन्स है वो है मुगल गार्डन्स। ठीक है, मुगल गार्डन्स। लेकिन अभी हाल ही में इन मुगल गार्डन्स का नाम चेंज कर दिया गया है और मुगल गार्डन को क्या रख दिया गया है, अब यहाँ पे अमृत उद्यान इसका नाम रख दिया गया है। तो अब इनको अभी लॉन्च मतलब इनॉग्रेट किया गया है जनता के लिए, जैसे कि हर साल करते ही है इसको। तो ये कब से कब तक रहेगा वहाँ पे आम पब्लिक के लिए ओपन? जनवरी से लेके मार्च तक रहेगा, यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेके ट्वेंटी सिक्स मार्च तक इसको जनता के लिए खोला जाएगा। वहाँ पे हम लोग जा करके विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे जा करके हम सारी चीज़ें देख सकते हैं। 1928 में ये जो मुगल गार्डन्स थे इनको वहाँ पे बनाया गया था, आइकॉनिक मुगल गार्डन्स थे, इनका नाम चेंज करके अब क्या रख दिया गया है, अमृत उद्यान रख दिया गया है। तो इस जो ये खोला जाता है पब्लिक के लिए, इस पूरे इवेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, उद्यान उत्सव दो, उद्यान उत्सव बोलते हैं। और 2023 है तो 2023 को बोल दिया गया है। ठीक है, आपसे रीनेमिंग पूछ सकते हैं कि नाम क्या रखा गया है, तो नाम क्या है इसका, अमृत उद्यान रखा गया है। जो राष्ट्रपति भवन है ये वो गार्डन है जिसकी बात मैं कर रहा हूँ, यही वो अगर आपको दिख रहा होगा तो ये अमृत उद्यान कहलाएगा। ठीक है, जो राष्ट्रपति भवन है वो रायसीना की पहाड़ी पे है। रायसीना की पहाड़ी जो दिल्ली रिज है वहां पे, अब दिल्ली रिज क्या है, जो आपका राजस्थान वाला हिस्सा है, जैसे मान लो यहाँ पे राजस्थान है, यहाँ से एक माउंटेन रेंज आती है, इसको बोलते हैं हम लोग अरावली रेंजेस। तो अरावली रेंजेस का ही जो एक्सटेंशन है वही क्या है आपका दिल्ली रिज है, जहाँ पे रायसीना की पहाड़ी है, वहां पे राष्ट्रपति भवन यानी कि प्रेसिडेंट हाउस हमारे इंडिया का है। अरावली रेंजेस राजस्थान में पाई जाती है।
आगे बढ़ते हैं, सेकंड इंपॉर्टेंट न्यूज क्या बनी है, government launch special mobile application for Khelo India Youth Games 2022। Khelo India Youth Games 2022 के लिए भारत ने, गवर्नमेंट ने क्या किया है, एक स्पेशल एप्लीकेशन लॉन्च करी है। इसके माध्यम से जितने भी एथलीट हैं, जितने भी कोच हैं या फिर जो भी स्टाफ है, जो भी इन खेल से, खेलों से संबंधित हैं, जो यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे और इसको ऑर्गेनाइज करेंगे, वो सारे के सारे लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से सारी इन्फॉर्मेशन को पा सकते हैं। उसको इजीली एक्सेसिबल बनाने के लिए ही इसको क्या किया गया है, इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। आपसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन में कि ये एप्लीकेशन किसने लॉन्च करी है, तो आपको पता रहना चाहिए कि ये किसने लॉन्च करी है, ministry of youth affairs and sports इन्होंने लॉन्च करी। कौन से मंत्रालय ने? यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स मंत्रालय ने भारत के इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसके यूनियन मिनिस्टर कौन है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात करते हैं तो खेलो इंडिया गेम्स है भारत में स्पोर्ट्स कल्चर को बूस्ट करने के लिए, तो भारत के बच्चे हैं उनमें स्पोर्ट्स कल्चर को बढ़ावा देने के लिए, ताकि वो लोग आगे जाकर के स्पोर्ट्स में अपनी भागीदारी करें, पार्टिसिपेट करें, इस चीज को बढ़ावा देने के लिए Khelo India let's play, let's play India, Khelo India, इसकी स्थापना की, मतलब इसको इनॉग्रेट किया गया था, यानी इसको इसका शुभारंभ किया गया था कब, 2017 में गवर्नमेंट द्वारा किया गया था Khelo India let's play India का। इस खेलो इंडिया इवेंट के तहत तीन तरीके के गेम्स होते हैं। सबसे पहला खेलो इंडिया यूथ गेम्स, दूसरा होता है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, तीसरे होते हैं खेलो इंडिया विंटर गेम्स। तो ये तीन तरीके के games, Khelo India youth, Khelo India university, Khelo India winter games, Khelo Khelo India के तहत कराए जाते हैं। क्यों किया गया था? भारत में स्पोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को और मजबूत करने के लिए, स्पोर्ट्स के लिए एकेडमीज को और ज़्यादा बनाने के लिए, ताकि लोगों के बीच स्पोर्ट्स की अवेयरनेस फैले, स्पोर्ट्स के बारे में उनको ज्ञान मिले भारत में, और बच्चे खासकर इसमें आगे जाकर के पार्टिसिपेट करें। इस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए 2017 में गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था खेलो इंडिया को। ध्यान रखेंगे, ministry of youth affairs and sports ने इसको अभी हाल ही में लॉन्च किया है इस एप्लीकेशन को। आपको बताना है इसके मिनिस्टर कौन है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज बनी आपके अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल सेक्शन से। देखते हैं इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। Former army officer Peter Pavel elected Czech Republic president. Czech Republic Prague यहाँ की राजधानी। तो इस इसके अभी हाल ही में कौन बने हैं नए इलेक्ट हुआ है कौन प्रेसिडेंट यहाँ के? पीटर पावेल, जो कि पहले एक आर्मी ऑफिसर हुआ करते थे पीटर पावेल। कभी कभी आपसे नए अपॉइंटमेंट्स या नए इलेक्शंस पूछ लेते हैं, जो भी किसी राष्ट्र या किसी देश में हुए रहते हैं, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री कुछ भी पूछ सकते हैं, तो वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है चेक रिपब्लिक पीटर पावेल। इन्होंने हराया किसको? वहाँ पे जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे एंड्रेस बेबिस, ये भी प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ रहे थे, इनको हरा करके फॉर्मर जो आर्मी ऑफिसर हैं पीटर पावेल वहाँ के राष्ट्रपति अब बन चुके हैं। चेक रिपब्लिक इसकी राजधानी पराग्वे है और यहाँ की जो करेंसी है चेक कोरोना है, कोरोना नहीं है कोरोना है। आप कोरोना से इसको सिंक करके याद भी कर सकते हैं, कोरोना यहाँ की राजधानी सॉरी करेंसी है, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब आगे रिपोर्ट्स एंड इंडेक्सेस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, इसको देखेंगे आराम से। Ministry of education released all India survey on all India survey on higher education S या ऐसे, ठीक है, all India survey on higher education, ये हमारे जो शिक्षा मंत्रालय है इसकी एक अहम रिपोर्ट होती है कि भारत में जो हायर एजुकेशन है इसके बारे में जितने भी इसके पैरामीटर्स हैं कि वहाँ पे नंबर ऑफ कितने स्टूडेंट्स ने एनरोल किया एक साल में, वहाँ पे टीचर्स की संख्या क्या है, वहाँ पे फाइनेंशियली कितने स्ट्रॉन्ग है हमारे इंस्टीट्यूट्स, या फिर जो भी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड चीज़ें हैं, उन सबको, उन सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इस सर्वे को करती है और इसके आधार पे अपने कुछ फाइंडिंग्स हमें बताती है कि हाँ इस बार हमने इतना इतना इंप्रूवमेंट किया है, या फिर कुछ जो भी आंकड़े हैं वो बताती है। तो इस सर्वे में जितने भी इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं वो मैं आपको अगले स्लाइड में बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। आपको बस उन आंकड़ों पे ध्यान देना है, बाकी डीप में नहीं जाना है क्योंकि आपके एग्जाम में उन आंकड़ों से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक है, एनरोलमेंट कितने हुए, टीचर्स की संख्या कितनी बढ़ी, कितने इंस्टीट्यूट्स बढ़े और कितना हमने फाइनेंस किया इंस्टीट्यूट्स को, वो सारी चीज़ें, वो सारे पैरामीटर्स यहाँ पे देखे जाते हैं। ठीक है, ये वो चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। I hope आपको दिख रहा होगा। एक एक करके देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली फाइंडिंग क्या मिली है, जो इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स है वो मैं आपको बता रहा हूँ। Enrolment in higher education increase to 4.14 crore. पहली बार क्या हुआ, 4 करोड़ के आंकड़े को पार कर गया है हमारा देश कि एनरोलमेंट इन हायर एजुकेशन, जो हायर एजुकेशन है, जो कॉलेजेस में दाखिलों की संख्या, एनरोलमेंट की संख्या, नामांकन की संख्या है, वह 4 करोड़ के आंकड़े को पार कर गई, यानी कि 4.14 करोड़ इतने एनरोलमेंट्स हुए 2019-20 में। ठीक है, ये बात यहाँ पे की गई है। अगली चीज, जो ये जो यहाँ पे एनरोलमेंट्स हुए हैं, इसमें जो फीमेल एनरोलमेंट है ये 2 करोड़ का मार्क पार कर गई। ठीक है, 2 करोड़ के मार्क तक पहुंच गई, यानी कि 2 करोड़ एनरोलमेंट्स फीमेल का है इसमें। और जो एससी कैटेगरी है, जो एससी स्टूडेंट्स होते हैं शेड्यूल कास्ट के, उनके एनरोलमेंट्स 28% से इनमें से, और जो फीमेल, अगर उनमें भी हम लोग फीमेल की बात करते हैं, टोटल एससी स्टूडेंट्स 28%, इनमें से भी जो फीमेल है वो कितने हैं, 38% इनका आंकड़ा रखा गया, इतना हुआ है एनरोलमेंट्स के लिए। ठीक है, substantial increase of 47% enrolments in ST students. ST जो शेड्यूल ट्राइब के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके एनरोलमेंट में 47% की वृद्धि इस बार देखी गई है। And 63.4 increase percent increase in the enrolment of female ST student. इनमें से जो फीमेल एसटी स्टूडेंट्स हैं यानी कि शेड्यूल ट्राइब, उनमें से भी जो फीमेल्स हैं उनकी संख्या कितनी, 63.4% है, इतनी होगी। ठीक है, significant increase of 32% in OBC student enrolment. जो ओबीसी स्टूडेंट एनरोलमेंट है उनकी संख्या कितनी बढ़ गई, 32% बढ़ गई। ठीक है, सबसे पहले जो ओवरऑल इंक्रीमेंट हुआ है वह कितना हो गया, 4.14 करोड़ तक के एनरोलमेंट्स हुए। तो इनमें से जो फीमेल की संख्या वो कितनी है, 2 करोड़ है। एससी स्टूडेंट्स इसमें से कितने हैं, 28% है। एसटी स्टूडेंट्स कितने बढ़ गए, 47% बढ़ गए।
ओबीसी स्टूडेंट कितने बढ़ गए इस साल? 32% बढ़ गए। Notable increase of 29% in student enrolment and 34% in female student enrolment in north eastern region. तो नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं उनके एनरोलमेंट्स की बात करेंगे तो 29% इंक्रीमेंट देखने के लिए मिला है वहां पे, और 34% फीमेल का जो एनरोलमेंट है वो इंक्रीज हुआ है नॉर्थ ईस्ट रीजन में। ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, अगर हम पूरे के पूरे एनरोलमेंट की बात करते हैं तो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है वह भी इस बार क्या हुआ है, इंप्रूव हुआ है पिछली बार से लेकर के, ठीक है। Enrolment in distance education has increase by 7%, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Number of universities has increased by 70, 70 नई यूनिवर्सिटीज भारत में हुई हैं, बनी है, मतलब 70 नई यूनिवर्सिटीज बढ़ी हैं यहाँ पे। और number of colleges has increase by एक हज़ार चार सौ तिरपन, चौदह सौ तिरपन यहाँ पे कॉलेजेस बढ़े हैं, ठीक है। और gender parity index has increase from 1 in 2017-18 to 1.05। Gender parity index क्या होता है कि जो नंबर ऑफ मेल्स और फीमेल्स हैं, जो फीमेल्स और मेल्स हैं वो कितने इजीली एजुकेशन को वहां पे एक्सेस कर पा रहे हैं, इनका जो रेशियो है नंबर ऑफ फीमेल्स का रेशियो नंबर ऑफ मेल्स है, जो कि इजीली एक्सेस कितना कर पा रहे हैं एजुकेशन को, वो जो रेशियो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जेंडर पैरिटी इंडेक्स बोलते हैं। तो जेंडर पैरिटी इंडेक्स इंक्रीज हुआ है, एक से कितना हो गया 1.05, यानी कि नंबर ऑफ फीमेल्स के एनरोलमेंट एनरोलमेंट्स बढ़े हैं, क्योंकि ऊपर क्या रहता है number of females upon number of males, ये रेशियो रहता है, ठीक है, यही रेशियो होता है जेंडर पैरिटी इंडेक्स में। तो वह एक से बड़ा कब आएगा, जब ऊपर का नंबर बड़ा होगा ऑब्वियसली, तो एक से बड़ा यानी कि फीमेल्स की एनरोलमेंट्स नंबर वहां पे बढ़ाई, फीमेल्स वहां पे ज्यादा इजीली एक्सेस कर पाए एजुकेशन को। टोटल नंबर ऑफ फैकल्टी या टीचर्स इंक्रीज बाय 47,914 फ्रॉम 1920, सैंतालीस हजार नौ सौ चौदह यानी कि लगभग अड़तालीस हजार फैकल्टी या टीचर्स की संख्या यहाँ पे बढ़ी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट और की फाइंडिंग्स हैं, इसको आप लोग नोट कर लेंगे, इस आंकड़े को पढ़ लेंगे, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइंस एंड टेक, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, नोबल्स हेलन। आप पूछ सकते हैं कि नोबल्स हेलन क्या है, ये किस चीज की स्पीसीज है, जो कि अभी हाल ही में मिली है भारत में पहली बार। पहले ये म्यांमार में पाई जाती थी, ठीक है, वहां पे भी इसको एक्सट्रीमली रेयर घोषित कर दिया गया था म्यांमार और वियतनाम में, लेकिन अब पहली बार ये भारत में मिली है नोबल्स हेलन। नोबल्स हेलन क्या है, एक बटरफ्लाई है, ठीक है, एक स्वेलो टेल बटरफ्लाई है नोबल्स हेलन। तो, तो ये हमारे भारत में मिली है। और भारत में कहाँ पे मिली है, नामदफा नेशनल पार्क, जो कि आपके अरुणाचल प्रदेश में देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के नामदफा नेशनल पार्क में इसको देखा गया है। आपसे बेसिकली यही पूछेंगे कि नोबल्स हेलन क्या है, ये किस चीज़ की स्पीसीज है, तो ये स्पीसीज किस चीज़ की है, बटरफ्लाई की है। पहले कहाँ थी, वियतनाम और म्यांमार में, अब पहली बार कहाँ मिली है, भारत के अरुणाचल प्रदेश नामदफा नेशनल पार्क में मिली है, ठीक है। यही आपको यहाँ से याद रखना है।
आगे बढ़ते हैं events. G twenty international financial architecture working group meeting, G twenty की अध्यक्षता भारत कर रहा है। तो इसके अंतर्गत international G twenty international financial architecture working group की मीटिंग होगी चंडीगढ़ में, ये आपको बताया जा रहा है। काफी सारे इसके ब्रांचेस होती हैं जी ट्वेंटी के अंदर, तो उन्हीं में जो जी ट्वेंटी का फाइनेंशियल ट्रैक है उसका ही एक पार्ट है क्या, international financial architecture working group. ये क्या करता है, जितने भी आपके कमजोर कंट्रीज हैं वहां पे कितना फाइनेंस चाहिए, कितने पैसे की जरूरत है, उन सब चीज़ों के बारे में नाम से आपका मालूम चल रहा है ना, फाइनेंशियल आर्किटेक्चर, यानी कि जो फाइनेंस की चीज़ों को आर्किटेक्ट करेगा, वहाँ पे बिल्ड करेगा एक तरीके से। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखता है कि कितना पैसा कहाँ लगाना है, क्या करना है। तो इनकी पहली मीटिंग कौन सी कहाँ होने वाली है, भारत की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में होगी थर्टी और थर्टी वन जनवरी को, ये आपसे यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं जी ट्वेंटी के बारे में। जी ट्वेंटी की स्थापना छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे। जी ट्वेंटी उन्नीस कंट्रीज, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी मेंबर हैं इसमें, नाइनटीन कंट्रीज प्लस एक यूरोपियन यूनियन है, ठीक है, नाइनटीन कंट्रीज प्लस एक यूरोपियन यूनियन है इसमें। रोल नंबर टोटल कितने हो गए मेंबर्स इसके, बीस हो जाएंगे। अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स कौन सी है। NMDC, national mineral development of development corporation, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई है जो हमारे निखत जरीन है, ठीक है, जो कि बॉक्सिंग के प्लेयर हैं निखत जरीन, जिन्हें बर्मिंघम, आपने देखा हो जो बर्मिंघम अभी कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे वहां पे भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो इन्होंने इनके साथ एनएमडीसी के साथ एक एग्रीमेंट किया और अब इनको यहाँ पे बना दिया क्या, ब्रांड एम्बेसडर निखत जरीन को। बर्मिंघम जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे यहाँ पे क्या मिला था उनको, गोल्ड मेडल मिला था। क्या खेलते हैं ये, बॉक्सिंग खेलते हैं, ठीक है, इतना आपको याद रखना था। एनएमडीसी की स्थापना 1958 हैदराबाद में इसकी क्या है, इसका हेडक्वार्टर देखने के लिए आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या इंपॉर्टेंट है, बुक्स व्हेन दे कन्वर्स्ड, ये एक अभी हाल ही में रिलीज हुई है व्हेन दे कन्वर्स्ड। इस बुक को लिखा है किसके द्वारा, साधना शंकर के द्वारा। ये बेसिकली कुछ आर्टिकल्स और कुछ ब्लॉग्स का एक कंपाइलेशन है, और वो किस बारे में है आर्टिकल्स और blogs, dealing with contemporary issues and ideas that are changing people's life, जो लोगों की लाइफ को चेंज कर रहे हैं ऐसे कुछ आइडियाज के बारे में जितने भी आर्टिकल्स या ब्लॉग्स होते हैं उन सबका कंपाइलेशन है, पब्लिकेशन है, बेसिकली कलेक्शन है क्या यह व्हेन दे कन्वर्स्ड बुक किसके द्वारा लिखी गई है, साधना शंकर के द्वारा लिखी गई है। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट है आपके लिए स्पोर्ट्स से आईसीसी अवार्ड्स 2022 दिए गए, आईसीसी अवार्ड दिए गए, इसमें जो जो कैटेगरी होती है जिस किसको मिला वो आपको दिखा देता हूँ, किस किस को क्या क्या मिले हैं आपको यहाँ पे दिखाई देगा।
Sir Garfield Sobers trophy मिली बाबर आजम को। मैन ये इनको एक जो मैंने आपको पिछले वाले एनालिसिस वीडियो में बताया था कि जो men's ODI cricketer of the year कौन बने, बाबर आजम। तो आज मैं पूरी लिस्ट आपके लिए लेके आया हूँ, ठीक है। Russell have Flint trophy Nat Sciver England के है। Men's test cricketer of the year Ben Stokes, men's ODI cricketer of the year Babar Azam बता दिया था पिछले उसमें। Women's ODI cricketer of the year Nat Sciver, men's T twenty international cricketer of the year, जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेटर हैं ये ओडीआई के थे, टी ट्वेंटी के हैं सूर्य कुमार यादव। वुमेन्स में कौन है, Tahlia McGrath. Men's emerging cricketer of the year Marco Jansen, ये एमर्जिंग। अब यही वुमेन में आएंगे अगर तो women's emerging cricketer of the year Renuka Singh India. Men's associate cricketer of the year Gerhard Erasmus Namibia के। नामीबिया से ही भारत में अभी पहला चीता लाया गया था कूनो नेशनल पार्क में। साउथ अफ्रीका के साथ फिर से डील कर दी गई है, वहाँ से लगभग 100 या 100 से ऊपर चीता यहाँ पे लाए जाएंगे, हर साल 12-12 लेके आए जाएंगे, ठीक है, वो डील हुई थी। उसके बाद David Shepherd trophy Richard Illingworth Illingworth और spirit of cricket award Asif Sheikh जो कि नेपाल के हैं, इनको दिया गया। ये सारे के सारे आईसीसी अवार्ड हैं, ठीक है। तो ये था इस पे। अब बढ़ते हैं आगे। आज के सेक्शन में जितने current affairs थे इंपॉर्टेंट वो मैंने आपको बताए। अब हम बढ़ते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिसके आंसर्स आपको कमेंट सेक्शन में देने होते हैं। पहला question, who among the following players has been selected as ICC men's cricketer of the year? अभी बताया था आपको, इसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। इनमें से कौन है इनको ICC men's cricketer of the year 2022 घोषित किया गया है ODI. Lala Lajpat Rai was born in which year? Lala Lajpat Rai किस साल में इनकी जन्म, इनका जन्म हुआ था, ये आपको बताना है। पंजाब केसरी, शेर पंजाब इनको बोला जाता है। ये दो क्वेश्चंस के आंसर्स आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट काम आपको करना है, टेलीग्राम अगर है, अगर नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए, है तो सर्च बार में जाकर के SSCBee, SSC railways and defence exam preparations इसको सर्च करो, जो चैनल आएगा उसको आपको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको जितने भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है, जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन होती है वो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाती है वाईटी से पहले। तो उसको टाइमली पाने के लिए आपको इसको ज्वाइन करना पड़ेगा। आपको क्विज मिल जाती है मैथ्स के, रीजनिंग के, जीएस के, GA के, current affairs के क्विज, आपको इन्फोग्राफिक्स मिलते हैं वहाँ पे, काफ़ी सारी चीज़ें मिलती हैं। तो आप लोग ये सारी चीज़ें आप ज्वाइन कर लीजिए इसको, ताकि आप सारी चीज़ों का फ़ायदा उठा पाएँ। साथ ही आपको वाई टी चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट कंटेंट हम अपलोड करते हैं तो वो आपसे मिस ना हो सके, ठीक है। ये सारे काम करने हैं आपको ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो। इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं। बाकी आपकी कोई क्वेरीज होती है, कोई सुझाव होते हैं, आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, ताकि हम लोग उनको इम्प्लीमेंट करके खुद को और बेहतर करने का सोचें और उसको आगे करें, ठीक है। तो आप सभी को आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए all the very best and be 50% faster. Thank you all.